Astrology divine देवी विद्या है। आज जो टॉपिक स्टार्ट कर रहे हैं वो है महाभाग्य योग। कुंडली में बनने वाला बहुत ही शुभ योग है और बहुत रेयर योग है, बहुत कम देखने को मिलता है। इसका नाम है महाभाग्य योग। महाभाग्य योग, महा का मतलब है ग्रेट, जो बहुत ज़्यादा, और भाग्य का मतलब लक या फॉर्च्यून, यानी कि वो व्यक्ति जो है उसको जन्म से ही बहुत ज़्यादा अच्छा भाग्य मिले। तो कुंडली में इस तरह का अगर योग बन रहा है उसको महाभाग्य योग कहा जाता है। और ऐसा कहा जाता है कि ये जो जिस व्यक्ति की कुंडली में बन रहा है महाभाग्य योग, तो वो they are born with silver spoon in their mouth, यानी जन्म से ही वो बड़े धनी संपन्न और तमाम सुख सुविधाओं वाले होते हैं। ऐसे व्यक्ति जो हैं उनको जन्म से ही ये सारी चीज़ें मिलती हैं। तो ये महाभाग्य योग जो है बहुत ही शुभ और एक रेयर योग है जो कुंडली में देखने को मिलता है। तो अब ये किस तरह से बनता है, किस कुंडली में कैसे देखें कि ये महाभाग्य योग बन रहा है, तो इसके लिए एक तो ये चीज़ है कि ये मेल यानी पुरुष और फीमेल यानी स्त्री की कुंडली में ये अलग-अलग तरीके से बनता है, राइट। ये पुरुष और स्त्री कुंडली में अलग-अलग एक ही तरीके से नहीं बनता है। तो पुरुष की कुंडली में अगर देखें तो किस तरह से ये महाभाग्य योग बनेगा, तो इसके लिए ये है कि पुरुष का जो व्यक्ति का जन्म हो तो वो उसका जन्म दिन के समय का होना चाहिए। दिन का मतलब क्या हुआ कि मॉर्निंग सनराइज़ से लेके और सनसेट के बीच का जो पीरियड है उसको दिन कहा जाता है। तो वो सनराइज़ से सनसेट के बीच में ही इसका जन्म होना चाहिए। इसके अलावा जो जन्म लग्न है, एसेंडेंट जन्म लग्न और चंद्र लग्न, जहाँ चंद्रमा बैठे हों चंद्र लग्न हो गई, और सूर्य लग्न यानी जहाँ पर सूर्य बैठे हों, ये सब ऑड राशि में होने चाहिए। पुरुष के लिए वो ऑड राशि यानी विषम राशि, तो विषम का मतलब बारह राशियाँ होती हैं, तो एक नंबर, तीन नंबर, पाँच नंबर, सात नंबर, नौ नंबर और ग्यारह नंबर की राशि में जन्म होना चाहिए। इसके मतलब कि मेष है, मिथुन है, या सिंह है, तुला है, धनु या कुंभ राशि में ही जन्म होना चाहिए। और ये तीनों लग्न जो हैं वो इस तरह की वो ये विषम नंबर या ऑड नंबर की राशि में होनी चाहिए। तो इसके अलावा ये तीनों लग्न जो हैं, जन्म लग्न, चंद्र लग्न और सूर्य लग्न जो भी हैं, तो ये तीनों बहुत ज़्यादा ये शुभ होने चाहिए। यानी इनके ऊपर किसी भी तरह की पाप दृष्टि या पाप ग्रह की युति या दृष्टि नहीं होना चाहिए, पाप प्रभाव नहीं होना चाहिए, और बल्कि इनके ऊपर शुभ प्रभाव होना चाहिए। जितना ज़्यादा शुभ प्रभाव होगा वो लग्न लग्नेश उतने ही बढ़िया होंगे और वो कुंडली अच्छी हो मानी जाएगी और वो महाभाग्य योग और अच्छी तरह से बनेगा। इसके अलावा तीनों लग्न और ये लग्नेश और चंद्रमा और सूर्य, इनकी डिग्री बहुत अच्छी होनी चाहिए। ये डिग्री बहुत कम या बहुत ज़्यादा ना हो, वो डिग्री बहुत बढ़िया हो जिससे कि वो इफ़ेक्टिव हो, अपना फल देने के लायक हो। तो इस तरह से और सूर्य और चंद्रमा जो है वो योग कारक होने चाहिए। योग कारक का मतलब कि अच्छे घरों के लॉर्ड्स होने चाहिए, वो किसी भी तरह से मारक नहीं होने चाहिए, यानी ख़राब घरों के लॉर्ड्स ना हो, राइट। इसके अलावा चंद्रमा जो है स्पेशली वो पक्ष में बली होना चाहिए। पक्ष का मतलब कि वो ये शुक्ल पक्ष में की अष्टमी से लेके और कृष्ण पक्ष की सप्तमी के बीच का चंद्रमा हो तो बहुत अच्छा है। इसके अलावा सूर्य से डिस्टेंस ज़्यादा होना चाहिए, यानी पूर्णिमा के आसपास का चंद्रमा हो तो बहुत बढ़िया है। तो जितना दूर होगा उतना ही उसकी स्ट्रेंथ, सूर्य से जितना ज़्यादा डिस्टेंस होगा उतनी ही स्ट्रेंथ और उतना शुभ होगा वो, राइट। ये सब कंडीशंस हैं। तो पुरुष की कुंडली के लिए ये जो आपको बताई कंडीशंस, ये सब होने होती हैं और जब इस तरह की चीज़ें बनेंगी तभी वो महाभाग्य योग बनेगा। अब ये स्त्री की कुंडली में देखते हैं, किसी कन्या की कुंडली है तो उसमें किस तरीके से ये महाभाग्य योग बनेगा। तो इसका जस्ट उल्टा, यानी वो कन्या का जन्म जो है वो रात के समय होना चाहिए। रात का समय का मतलब कि सनसेट से लेके और जो कमिंग सनराइज़ है, नेक्स्ट डे जो सनराइज़ होगा उसके बीच का जो पीरियड है उसमें जन्म होना चाहिए। रात के समय इनका जन्म हो। और इसके अलावा जन्म लग्न, चंद्र लग्न और सूर्य लग्न। चंद्र लग्न का मतलब जहाँ चंद्रमा बैठे हैं, सूर्य लग्न मतलब जहाँ सूर्य बैठे हैं। तो जन्म लग्न यानी असेंडेंट और चंद्र लग्न और सूर्य लग्न जो है ये हमेशा इवन नंबर की राशियों में होने चाहिए। ये यानी सम राशियों में, सम का मतलब दो चार छः आठ दस बारह, यानी वृख राशि है, कर्क राशि है, कन्या है, वृश्चिक है, मीन है और मकर राशि में, ऐसी राशियों में जो दो से कट जाएं तो ऐसी राशियों में इनका जन्म, माने तीनों लग्न उसी तरह से इवन नंबर की राशियों में होना चाहिए और रात के समय जन्म होना चाहिए। इसके अलावा जैसे ये पुरुष की कुंडली में है कि तीनों लग्न जो है उन पर और लग्नेश पर शुभ प्रभाव होना चाहिए, शुभ ग्रहों की युति दृष्टि हो, किसी भी तरह से पाप ग्रह की युति और दृष्टि नहीं होना चाहिए और तीनों की लग्न लग्नेश, तीनों लग्न लग्नेश की डिग्री बढ़िया होनी चाहिए और चंद्रमा पक्ष में बली होना चाहिए, स्ट्रांग होना चाहिए, वो सूर्य से दूर हो और पक्ष जो है उसका अच्छा हो। तो इस तरीके से ये पुरुष और स्त्री दोनों की कुंडली में अलग अलग कंडीशंस हैं जिसकी तरह से, जिसकी वजह से ये महाभाग्य योग बनता है। तो चूँकि इतनी टफ कंडीशंस हैं इसकी, तो इसीलिए बहुत ही शुभ और बहुत रेयर योग है, बहुत कम देखने को मिलता है। अब ये क्यों कह रहे हैं इस तरह से कि ये पुरुष की कुंडली में दिन का जन्म हो और ऑड नंबर की राशियों में तीनों लग्नें बैठी हों और इसके अलावा स्त्री की कुंडली में रात के समय जन्म हो और इवन नंबर दो चार छः आठ दस बारह नंबर की राशियों में इनकी लग्न हो, तीनों लग्नें।
इसका रीज़न ये है कि पुरुष जो होता है, पुरुष का जन्म दिन के समय अगर होगा, दिन के समय अगर यानी सनराइज से सनसेट के बीच में जन्म हो रहा है और उनकी राशियाँ यानी तीनों लग्न की राशियाँ जो हैं वो अगर ऑड नंबर की होंगी तो उस लग्न को, लग्नेश को बहुत स्ट्रेंथ मिलती है, बल मिलता है। लग्न लग्नेश क्या है? लग्न लग्नेश जातक स्वयं है। वो जातक जो है वो कैंडिडेट वो खुद ही लग्न है, लग्नेश है, यही मतलब हुआ। <clears throat> तो जब लग्न लग्नेश को स्ट्रेंथ मिलेगी, उसका शारीरिक बल लग्न से हुआ, मानसिक बल इससे चंद्रमा से हुआ और आत्मिक बल जो है वो वो इससे सूर्य लग्न से मिलता है। तो जब ये तीनों लग्न बढ़िया होंगी, स्ट्रांग होंगी, तो उस केस में वो व्यक्ति अंदर से बहुत स्ट्रांग होगा, उसकी will power ज़बरदस्त होगी, उसका सेल्फ कॉन्फिडेंस बहुत ज़्यादा होगा, साहसी, पराक्रमी, वो हार मानने वाला है ही नहीं वो किसी हालत में, और वो जब तक टारगेट पूरा ना हो जाए छोड़ेगा नहीं उसको, और उसका भाग्य उसका साथ देगा क्योंकि महाभाग्य योग है। तो इसी तरह से ये स्त्री की कुंडली में अगर वो रात के समय जन्म हुआ, रात के समय यानी सनसेट से नेक्स्ट सनराइज़ के बीच में जन्म हो रहा है और तीनों लग्न अगर इवन नंबर की राशियों में है तो उनकी यानी कन्या की जो कुंडली है उसमें लग्न लग्नेश को बल मिलेगा। लग्न लग्नेश मतलब उस कन्या को, स्त्री को, उसको बहुत ज़्यादा स्ट्रेंथ मिलेगी <clears throat> और वो उसी तरह से यानी कि वो सेल्फ कॉन्फिडेंस और स्ट्रॉन्ग will power और साहसी, पराक्रमी और आगे बढ़ने की एक जो क्षमता है और जुझारू प्रकृति प्रवृत्ति हो, इस तरह का एक नेचर उसका बनेगा। <clears throat> तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये आपको बताया कि ये क्यों इस तरह की ये कहा जाता है कि ये पुरुष का जन्म दिन का हो और ऑड नंबर की राशियों में लगने हो और स्त्री के लिए रात का जन्म हो और इसके अलावा इवन नंबर की राशियों में तीनों लगने होनी चाहिए, राइट। तो बहुत ही रेयर और बहुत ही शुभ योग है जैसा बताया। और ऐसा कहा जाता है कि व्यक्ति के जो पूर्व जन्म में जो उन्होंने बहुत ज़्यादा अच्छे कर्म किए तो इस जन्म में उन्हीं कर्मों का वो कर्म फल लेने के लिए इस जन्म में वो अपना प्रारब्ध या ये भाग्य लेकर आए हैं और उनकी कुंडली में ये महाभाग्य योग बन रहा है। यानी पिछले जन्म के जो कर्म हैं उनके कर्म फल अब उसको इस जन्म में मिल रहे हैं, तभी ये महाभाग्य योग बनता है। क्लियर? <clears throat> इसका क्या फल होगा? अगर मान लीजिए किसी कुंडली में बन रहा है, मेल या फीमेल की कुंडली में अगर बन रहा है तो क्या होगा? वो बहुत ज़्यादा भाग्यवान, जन्म से ही ज़बरदस्त लकी होगा और देखने में बहुत ही सुंदर होंगे ऐसे व्यक्ति और बहुत हेल्दी होते हैं, उनको रोग जल्दी नहीं होता, रोग होंगे बहुत जल्दी रिकवर हो जाएंगे और अपार धन संपत्ति के मालिक हैं। और इसके अलावा जो है वो लग्जूरियस लाइफ उनकी रहती है, तमाम जो जीवन की लग्जरीज़ हैं सब उनको मिलती हैं और बड़े इंटेलिजेंट होते हैं और मान सम्मान उनका बहुत ज़्यादा होता है, प्रतिष्ठित व्यक्ति होते हैं और ऐश्वर्यवान होते हैं और समाज में उनका जो है बहुत पॉपुलर और बहुत फेमस होते हैं। और इन इसके अलावा उनके अंदर एक और ख़ास चीज़ की उनकी इंट्यूइशनल पावर ज़्यादा होती है। <clears throat> इंट्यूशनल पावर का मतलब यह है कि आगे क्या होने वाला है, एक उन्हें पहले से ही जैसे एक आभास हो जाता है कि आगे क्या होने वाला है फ्यूचर में। तो ये इस तरह के व्यक्ति होते हैं और बड़ा सही जजमेंट और सही टाइम पे और सही जजमेंट लेने वाले होते हैं। और वो इनकी जहाँ भी रहेंगे उनकी हाई पोस्ट होती है, वो चाहे सर्विस में रहें, बिजनेस में रहें या पॉलिटिक्स में रहें, बहुत हाई पोस्ट पे रहते हैं ऐसे लोग। और जीवन जो है बड़ा वैभव वाला होता है इनका और ये बड़े दीर्घायु होते हैं, इनकी एज भी ज़्यादा होती है, राइट। अब ये एग्जाम्पल के लिए आपको बताते हैं कि ये जो हमारी former prime minister of India Indira Gandhi ji थी, उनकी कुंडली में ये था महाभाग्य योग बन रहा था उनकी कुंडली में। तो उनका जन्म रात के ही समय हुआ था और उनकी तीनों लग्न यानी जन्म लग्न, चंद्र लग्न और सूर्य लग्न तीनों जो हैं वो इवन नंबर की राशियों में थी। यानी इवन का मतलब जो बताया आपको सम राशियाँ, ये इस तरह की तीनों लग्न थी। तीनों लग्न बहुत ज़्यादा स्ट्रांग थी और चंद्रमा और सूर्य भी उनके बहुत स्ट्रांग थे और शुभ थे और तीनों लग्नों पे शुभ ग्रहों की का प्रभाव था, किसी भी तरह का पाप प्रभाव उस पर नहीं था। तो इसलिए उनकी कुंडली में महाभाग्य योग बन रहा था, राइट। या इसके अलावा इंदिरा गांधी जी की कुंडली में एक और ख़ास बात थी जो कि वो तीनों लग्न तो ये जिस तरह बताया ऐसे थी ही, तीनों लग्नों के स्वामी यानी जो लग्नेश हैं वो जन्म लग्नेश, चंद्र लग्नेश और सूर्य लग्नेश, ये अपने अपने लग्न को देख रहे थे, राइट। वो अपनी अपनी लग्न को देख रहे थे, ऐसे बैठे थे कि अपने जन्म लग्नेश जो है वो जन्म लग्न को देख रहा है, चंद्र लग्नेश चंद्र लग्न को देख रहा है, सूर्य लग्नेश सूर्य को देख रहा है। ये बहुत बड़ी चीज़ है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है किसी कुंडली में। इस तरह से अगर तीनों लग्नों के लॉर्ड जो हैं उन्हीं लग्नों को देखें तो एक वराह मिहिर हुए हैं, बहुत बड़े एस्ट्रोलॉजर थे। तो वराह मिहिर जो हैं उनके पुत्र थे पृथु युशश। तो पृथु युशश ने ये कहा कि यो यो भाव स्वामी युक्तो वा दृष्टो तस्य तस्यास्ति वृद्धि, यानी जो जो भाव उनके स्वामियों के द्वारा देखा जाता है उस भाव के शुभ फलों की वृद्धि होती है और वो भाव जो है फिर बहुत ही बढ़िया फल देते हैं। तो यहाँ तो तीनों लग्न, तीनों लग्नों के लॉर्ड जो हैं उनकी लग्नों को देख रहे थे। तो ये आप सोचिए कि कितनी बड़ी चीज़ थी। एक तो महाभाग्य योग प्लस तीनों लग्नों के जो लॉर्ड्स हैं उनकी लग्नों को देख रहे थे, इसकी वजह से वो इतना ज़्यादा उन्होंने अपने जीवन में प्रोग्रेस किया और बहुत ज़्यादा फेमस, पॉपुलर और इस तरह से उन्होंने अपने जीवन में प्रोग्रेस किया। तो ये आपको बताया कि महाभाग्य योग किस तरह से बनता है और ये मेल और फीमेल दोनों की कुंडली में अलग अलग कंडीशंस हैं, इस तरीके से बनता है। तो इसको आप देखिए तो बहुत ही बढ़िया योग है, बहुत ज़्यादा शुभ योग और बहुत ही रेयर योग मिलता है देखने को। तो इसको आप ध्यान से देखें और स्टडी करिए। Thank you.